कोरोना महामारी की दूसरी लहर के बाद तेजी से बढ़ रहे संक्रमण के मामलों के बीच कहा जा रहा है कि कोविड का नया स्ट्रेन जो कि बच्चों के लिए अधिक खतरनाक साबित हो सकता है और अभी तक बच्चों के लिए इसकी कोई वैक्सीन भी नहीं आई है। ऐसे में ये जानना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि नया स्ट्रेन बच्चों पर कैसे असर डाल सकता है और इसके कैसे लक्षण नज़र आ सकते हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि यह वायरस नए स्ट्रेन में और भी अधिक शक्तिशाली होकर लौटा है। पिछले बारों में जहां बच्चों को इतना अधिक खतरा नहीं था, वहीं अब तीसरी लहर यानी कि जो नया स्ट्रेन है वो बच्चों के लिए और भी अधिक खतरनाक सिद्ध हो सकता है। और चिंताजनक बात तो ये है कि अभी तक बच्चों को दी जाने वाली इसकी कोई वैक्सीन भी नहीं आई है। कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि यह नया स्ट्रेन बच्चों की रोग प्रतिरोधक क्षमता को पार करके आसानी से बच्चों को नुकसान पहुंचा सकता है, परंतु वहीं कुछ विशेषज्ञ कहते हैं कि बच्चों की रोग प्रतिरोधक क्षमता या उनके लंग्स बड़ों से ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, इसी कारण बहुत बच्चे रिकवर हो रहे हैं। कोरोना के जो लक्षण हैं बच्चों में जो दिख सकते हैं वो सबसे आम लक्षण है बुखार, खांसी, सिर दर्द, जुकाम। परंतु कोरोना के बढ़ते हुए मामलों को देखकर कोई भी नए लक्षण को हम अनदेखा न करके तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। हो सकता है कि बच्चों में बड़ों से अलग भी लक्षण दिखाई दें, पर उसको आप इग्नोर ना करके तुरंत डॉक्टरी सलाह लें। यदि आपके बच्चे में आपको थकान, सुस्ती, अधिक नींद आना, बुखार बने रहना, आंखें लाल होना, बॉडी पेन, चेहरे पर कोई अन्य लक्षण जैसे होंठों का फटना या होंठों का रंग में कोई परिवर्तन आना, कोई चेंज कलर, या चेहरे पर कोई दाग धब्बा अचानक उभर आए, इरिटेशन, नाक बंद या बहना, उल्टी आना, भूख कम लगना, पेट दर्द की शिकायत, सांस लेने में कठिनाई, गले में खराश, स्वाद या सूंघने की क्षमता घटना इत्यादि अगर कुछ भी आप देखें तो तुरंत जांच करवाएं, डॉक्टर से परामर्श लें। 40% केस, केस में बच्चों के पेट में इन्फेक्शन की शिकायत आ रही है। कुछ केस में तो हाथ पैर में सूजन भी आ रही है। इसीलिए बच्चों के कोई भी लक्षण अगर आपको अलग लगता है, अटपटा लगता है तो तुरंत आप डॉक्टर को दिखाएं। कोविड 19 से शिशु भी प्रभावित हो रहे हैं। कैसे पहचानें इसके लक्षण? एक साल से जो नीचे के शिशु हैं वो कोविड 19 की गंभीर बीमारी का खतरा ज़्यादा बना रहता है उन पर, क्योंकि अभी तक उनका इम्यून सिस्टम उतना विकसित नहीं हो पाता और उनकी श्वसन नली भी बड़ी नहीं होती ज़्यादा, इसलिए छोटे वायु मार्ग के कारण श्वसन संक्रमण के साथ वायरस आसानी से प्रवेश कर सकता है और उनको सांस की समस्या हो सकती है।
अगर आपका बच्चा ज़्यादा सुस्त हो जाता है, अधिक सोता है या छोटे बच्चों में जैसे एक साल से जो थोड़ा बड़े हैं, खाना पीना कम कर दें, तो भी आप तुरंत डॉक्टर ही सलाह लें, यही ज़्यादा बेहतर रहेगा। खुद आप कोई इलाज ना करने जाएं। बच्चे अपना ख्याल नहीं रख पाते, जैसे बार बार हाथों को धोना, मुंह, नाक, आँखों को बिना हाथ धोए ही छू लेना या गंदे हाथों से ही खाना। इसीलिए हमें उनकी तरफ ध्यान देना ज़्यादा ज़रूरत है। समस्या के साथ साथ समाधान भी ज़रूरी है। बच्चों को कोरोना संक्रमण से कैसे सावधान रहा जाए, इसके लिए क्या क्या उपाय करें, ये जानकारी अपने बच्चों को अवश्य दें। बच्चों की इम्यूनिटी बढ़ाएं, एक्सरसाइज कराएं, साथ ही बच्चों को रोज़ाना एक गुब्बारा फुलाने के लिए दें, इससे भी फेफड़े मजबूत होते हैं। ये उपाय आप अपने लिए भी ज़रूर करिए। हल्दी वाला दूध, गर्म गुनगुना पानी, मौसमी आंवला जैसे खट्टे फल, च्यवनप्राश, इम्यूनिटी बढ़ाने वाली सब्जियां इत्यादि देकर आप अपने बच्चों की इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। बच्चों को छूने से पहले आप भी अपने हाथ धोएं या बच्चों को खाना देते समय भी आप पहले अपने हाथों को सैनिटाइज़ कीजिए। बच्चों को मास्क लगाने को कहें, हाथ धोने या सैनिटाइज़र से हाथ साफ करने के लिए प्रेरित करें। ध्यान रखिए कि कोरोना से बचाव ही एकमात्र उपाय है। सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए, भीड़ भाड़ वाली जगह से जाने से बचिए। दो गज दूरी, मास्क है ज़रूरी, ये ज़रूर ध्यान रखिए। Stay healthy and stay safe.